तो दोस्तो आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुती ज़्यादा यूसफुल वेडियो लेकर आया हूँ गाईज दिन भर में हम लोगों के पास बहुत सारे कोल्स आते हैं और सभी पर रिंग टोन बिलकुल सेम होता है कितना अच्छा हो आप लोग अपने फेवरेट कोंटेक्ट्स पर अलग अलग रिंग टोन को सेट कर सकते हो यानि कि अगर मेरा कोल आया तो अलग रिंग टोन सुनाई देगी भाई का कोल आया अलग रिंग टोन सुनाई देगी मम्मी पापा का किसी का भी कोल आया अलग अलग रिंग टोन आप लोग जो है सेट कर सकते हो अलग अलग कॉन्टेक्ट के उपर तो क्या ये पोसिबल है तो बिल्कुल पोसिबल है कैसे होगा आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ वीडियो को एंड तक जरूर देखना उससे पहले चैनल पर अगर आप लोग नहीं हो तो सबस्क्राइब करके नोटिविकेशन बेल अकन को ओल पे सेट कर लेना एक ब्लाइंड यूजर के लिए ऐसे ही यूसफुल वीडियो इस चैनल पर आते रहते हैं साथ ही गाई इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने सबी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देना ताकि सबी तक इन्फोर्मेशन पहुंच सके वाटसेब ग्रूप आप लोगों के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और चैनल के अबाउट पेज में अवेलिबल है वहाँ से आप लोग वाटसेब ग्रूप को जोईन कर सकते हो और अगर आप लोगों कोई सवाल है तो आप लोग नीचे कोमेंट बुक्स में कोमेंट करके जो बुच सकते हो अगर आप लोगों को भी किसी टॉपिक पर वेडियो चाहिए तो भी आप लोग नीचे कोमेंट बुक्स में कोमेंट करके बता सकते हो मैं ज़दा टाइम ना लेते हुए आज की इस वीडियो को शुरू करता हूँ तो दोस्तो मैं आगया हूँ अपने फोन की स्क्रीन के उपर और चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोग अलग अलग कॉंटेक्ट के उपर अलग अलग रिंग टोन को कैसे सेट कर सकते हो बहुत ज़्यादा यूसफुल वीडियो है बेसिक यूजर के लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होने वाला है जितने भी अडवांस यूजर हैं और जो लोग जानते हैं वो लोग इस वीडियो को स्किप कर दीजेगा ये वीडियो बेसिक यूजर के लिए बनाया जा रहा है मैं करता हूँ अपने फोन में टॉक बैक को ओन और चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को लेकिन हाँ अडवांस यूजर भी और जो लोग जानते हैं वो लोग भी आज की इस वीडियो को सभी बेसिक यूजर तक शेयर जरूर कीजेगा जितना ज़्यादा आप लोग वीडियो को शेयर करोगे उतने ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँच पाएगा और जितने ज़्यादा लोग सीख पाएंगे ठीक है तो मैं करता हूँ अपने फोन में टॉक बैक को ओन शेयर आप लोगों को जरूर करना है टॉक बैक ओन हो गया अपने हो गाईज क्या करना है सिंपल फोन अप्लिकेशन को ओपन करना है मेरे फोन में गूगल फोन अप्लिकेशन इंस्टोल है ठीक है तो फोन अप को ओपन करेंगे फोन अप में जाना के बाद गाईज अपने को more option लेना है, ठीक है, more option लेंगे more option पी double tap करूँगा settings वाले option पी चलेंगे guys, settings में आने के बाद आपको यहाँ पी एक option मिलेगा, मैं left to right के swipe करता हूँ, चलता हूँ यहाँ पहला option है, caller ID and spam इसे छोड़ दीजेगा general यह heading है accessibility को भी छोड़ दीजेगा assistant dialing को भी छोड़ दीजेगा block numbers को भी छोड़ दीजेगा calling accounts को भी छोड़ दीजेगा call recording, display option, quick responses sound and vibration, voicemail contact ringtones, 13 of 16 contact ringtones, ठीक है आपको इस option पे जाना है double tap कर देंगे contacts जैसे ही guys मैंने double tap किया तो यहाँ पे contact ringtones वारा जो page है मेरे सामने open हो गया contact ringtones, ठीक है यहाँ पे swipe परेंगे left right की और अब यहाँ पे एक भी जो है contact मेंने ऐसा select नहीं कर रखा है जिस पर अलग से किसी ringtone को set किया हो ठीक है, swipe परेंगे left right की और ठीक है, तो यह बता रहा है कि यहाँ से आप लोग particular किसी contact की ringtone change कर सकते हो, set कर सकते हो जिससे आपको help मिलेगी किसी contact को recognize करने पर माली जी मैं अपने family के number पर कोई अलग ringtone लगा देता हूँ और मैं कुछ काम कर रहा हूँ मेरा phone मेरे पास नहीं है तो मैं दूर से ही सुन सकता हूँ कि मेरे घर से phone आ रहा है या कोई और phone आ रहा है ठीक है, तो आगे swipe करेंगे left right की और add contact ringtone वाला option आ रहा है, double tap करेंगे simple यहाँ पर जैसे ही मैंने double tap किया guys, मेरे सामने contact list मेरी open हो गई ठीक है, swipe करेंगे left right की और ठीक है, यहाँ से अपने को contact चूज करना है, जिसकी ringtone हम set करना चाहते है ठीक है, तो यहाँ पर contact में सामने, red heart के नाम से save किया हुआ है इसी को मैं select कर लेता हूँ, ठीक है, double tap करेंगे मैंने contact को select कर लिया, अब देखें guys, मेरे सामने यहाँ पर ringtone show हो रही है ठीक है, custom heading है, on this device, अगर आपके phone में कोई ringtone आपने download कर रखी है तो वो आप यहाँ पर जाके set कर सकते हो, आगे swipe करेंगे आगे आ रही हैं सारी system ringtone, जो आपको phone की side से, company की side से default में मिलती है ठीक है, it's real me किया यह, यह real me tune है, ठीक है, जिस पर आप double tap कर दोगे, वो ringtone आपकी set हो जाएगी उसके बाद आपको simple back कर देना है, माले यह ringtone है, मैंने यह ringtone select कर दे, मैं double tap किया, बस अब आपको back कर देना है ठीक है, आप देखिए, contact ringtone, ठीक है, यहाँ पर नमबर दिखा रहा है, और ringtone जो मैंने set किया है, वो दिखा रहा है यहाँ से आप दुबारा चाहो तो इसकी ringtone को change कर सकते हो, edit का option है अगर आप चाहते हो remove करना, तो यहाँ पर double tap करके आप remove भी कर सकते हो फिर जो आपकी normal ringtone है, जो आपने सभी contacts के लिए लगा रखी है, वो ही ringtone आपकी यहाँ पर भी set हो जाएगी तो ऐसे आप लोग किसी भी contact पर अलग-अलग ringtone को set कर सकते हो, तो आज का यह छोटा सा वीडियो आप लोग कैसा लगा, मुझे नीचे comment box में comment करके जुरू बताना वीडियो अच्छा लगाओ, तो वीडियो को like कर देना, चैनल पर नहीं हो, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब पर के notification bell icon को all पर set कर लेना, इस चैनल पर आप लोग को basic से लेके advance तक के सभी परकार के वीडियो मिलते रहते हैं, आज की इस वीड ढर नहींस सब्सक्राइब नहीं अच्छा आप क्वैज उिए एंदोताह्ण BAK, तो सब्सक्राइब नहीं वीडियों कियne दिएर, हाइब चाहिए लेजू श्सक्राइब विन कियार रहते हीं है, जो बगाए वैए, तो देने, शेसे सब्सक्राइबूणिए इसे सब्सक्र